खान खुश आमदीद में दरीन निशास्ट खुब अलान इन निशास्त्रों रस्मन आगाज में कुनीं मन अस तरफे बक्षे फारसी दानच गह देली आज सुखनरान इमरूज परफेसर अखलाक अहमद आहन इस्तक्बाल मी नुमायम वा खुशामदीद मी गम कि इशान खाजिर शुदंद के बराये माँ सुखनरानी दर मूर्दे सब के खुरासानी एराद बे फरमाएं मन इशान खाइश कर दे बोदम के इन सुखनरानी इमरूज बे जबाने अरदू बहशे ताके बच्चे हाई माँ इन सब करों बा खुबी बे पहहमन आजा बाटवेन चैसी हे जबाने फार्सी पर जबाने अर्दू में आय। मैं बक्षे फार्सी दांशगाई देहली की तरफ से प्रॉफेसर अखलाग अहमद अहन साब का इस्तकPAल करता हूँ आपने हमकार और अपनी उस्ताद परफेसर बिलकिस फात्मा हुसेनी साहब का इस्तकبाल करता हूँ और इसी तरह से अपने परफेसर अली मशर हवकान सहाब, डौक्टर महताब जहान, डौक्टर अली अकबर शाग और एरान से हमारे साथ डौक्टर नर्गिस जावरि नसब ह हमसे जुड़ी हुए हैं उनका भी मैं इस्तिक्वाल करता हूँ अब सबके खुरासानी का मुझम इंदखाब करने की वज़ा यह थी कि हमारे यह में के फर्स स्मेस्टर में हम सबके खुरासानी से मुझम जितने भी शौह हैं उनका मुझम करते हैं और बच्चों से कर्वाते हैं तो मेरी कोशिश थे कि जितना भी हमारे निसाब में इस त든रह की चीजे हम जो इस तरह के मूझेfold pot करफे हुस कर से हम अं और हम सबतź है से ठीक्म जब कुछ हुए हैं हम सबी उनसे बाख खुबी आशना है और वो किसी तारूफ के महताज नहीं है लेकिन एक रस्म है ताकि उनका एक छोटा सा तारूफ करवाया जाए आप सब्सक्राइब कि परफेसर अखलाक जैनू युनिवस्टिय से वाब बसता है और इनकी हैसेत एक टीचर तो है ही लेकि एक नाकिद भी हैं शायर भी है और परशन के बहुत बड़े रिसर्चर भी हैं और इनकी कुछ तसनीवाथ हैं जिनका मैं जिकर करना चाहाँगगा यहांपे एक इनके सब्से बहुत मारूप है और बहुत से स्कोलर से स्थाखधा भी कर चूख हैं जो उनके किताब है इनके दो तर्जुमें हैं जो की हिंदी में इन्होंने की हैं एक है अधुरी तस्वीर और दूसरा है मेरा जीवन मेरा संगर्ष ये देवनागरी खत्में हैं और पहले वाला हिंदी जबान में हैं इसके लावा इन्होंने कुछ मजमुए के हैं या कुछ मकालाद के मजमुए चापे हैं जिन पर इनका मुकदमा है यानि मजमुओक इनके तर्टीब चाहूंगा जिसके खायाम शनासी, मकालात मुलाना अर्शी, आसिफ रामपुरी, अमीर खुसरो, पुल्यात रुवायत अमीर खुसरो, मिर्जा बेदिल और इसके इलावा हिंदी फार्सी डिक्षनी भी इन्होंने तर्तीब दी है और निसाब फार्सी का भी इन्होंने मुकदमोत लिखा और तर्तीब गया, इसी तरह से धूप छाओं, इनके एक और कितावे, जो इन्होंने अपना तालीब फरमाई है, अब इससे पहले कि उस्ताद अपना जो है, सुहरा ने अपनी इर्शाद फरमाएं, हम सभी जानते हैं कि सब के खुरासानी, इरान के अंदर चोथी और छट खुब यह थी कि इसमें आसान, यानि यह अगर कहा जाता है कि इसमें अर्भी अलफाज ना के बराबर इसमें है, या बिल्कुल यह से मुवर्रा है, यह कहा जाता है, और हम सभी जानते हैं कि सब के खुरासानी के सबसे बड़े जो शहर हैं, उन्सुरी, मीनुचेहरी, ना आपके और आज के हमारी जो खतीब अहन साब हैं, इनके बीच में हायल नहीं होना चाहूंगा, अब मैं सीधा रुख करता हूं, प्रोफेसर अखलाक अहमत अहन साब की तरफ कि आप अपनी सुखरानी, प्लीज, प्लीज, प्रमाई, बहुत-बहुत शुक्रिया, हमारे मु और इस महफिल में मौजूद असातिजा, प्रोफेसर बिल्कीस फात्मा हुसेनी साहिबा, प्रोफेसर अली मश्रफ खान साहिब, डॉक्टर अली अक्बर शाह साहिब, और तमाम हाजरीन, दोस्ते हमाद, इससे पहले भी मेरे ख्याल से दो सब के हमाले से गुफ्तू हुई है, सब के खुरा एराकी और सब के हिंदी के हवाले से, और तो जाहिर है, आप सब की बहसे वाकिफ होंगें, अगर्चे ये बहुत ही तवील बहस है, और कई लिहास से पेचीदा भी है, लेकिन मैं इसको तीन हिस्सों में और आसान और बहुत ही इक्तिसार के साथ आपकी खिदमत में अर्ज़ करने की कोशिश करूंगा, अवल तो यही के सब एक तोड़ा सा तारुफी के सब क्या है, और इसके हवाले से क्या तज़वरात रहे हैं, मुक्तलिव जमानों में, और कब ये बाजाबता जो जिस मानी में या ज जानते हैं, कबसे इसकी इप्तिदा हो जाती है, दूसरा ये कि एक जो चीज़ है, वो भी हमारे पेशे नज़र रहना चाहिए, खास तोर से जब हम अदब के हवाले से गुफ़गू करते हैं, क्योंकि आम तोर से जब हम अदबी गुफ़गू करते हैं, या शायरों के तारीखी और सकाफती और समाजी जो पसमनजर है, वो भी हमारे पेशे नज़र रहना चाहिए, ताकि बहतर इसकी तफ़हीम हो सके, तो ये जो जितने भी हम सब खैं, उसके पीछे एक तारीखी अवामिल भी रहे हैं, तारीखी वजुहात भी रही हैं, जो जो इस पे असल रही हैं, तो उसके हवाले से भी थोड़ी सी बात करेंगे, और फिर तीसरे में हम आएंगे, कि वाकितन कौन सी वो चीज़े हैं, जबानी इतिबार से, मौजवाती इतिबार से, या लिसानी इतिबार से, जिस से हम इस बात की शनाफ्त कर सकते हैं, कि सब के खुरासानी का शेर या सब के खुरासानी का जो स्टाइल है, या नसर है, उसकी हम शनाफ्त कैसे करें, या उसकी क्या खुसूसियात हैं, क्या उसकी कारेक्टरिस्टिक्स हैं, इस पे भी हम गुफ्तू करेंगे, तो पहली जो बात होगी, वो ये के सब्ध है क्या, सब्ध जिसको हम एक ज वो है माफिज बमीर को कहने का या उसके इजहार का कि तर्ज को हम सब कहते ह outsiders को बनियादी तोर पे और इसके बारे में जो जो बहुत सारे लोगों ने दुनिया बर में आप चाहे येरोपियन जो लोग है उन्होंने भी खासों से फ्रेंच लोगों ने बहुत सारे लोगों ने अपासों से जिसको हम कहते हैं रिनेशा पीरियड ए है तो वहां पर बाकी चीज़ों के साथ साथ खुँजबान लिसान के हवाले से भी बहसे कोई हैं और उसमें बहुत सारे लोग हैं जिनोंने इस बारे में खुद वाल्टेयर जो बहुत बड़ा राइटर है वो भी इस बारे में कहता है और वो यही कहता है कि हर शख्स का अपना एक तर्ज इजहार होता है तर्ज चाहे वो तखलीकी हो या उमुमी हो तो वो उसकी खुद उसकी शख्सियत जो है वो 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 उसमें जहलकती है ये तो एक बन्यादी सी बात हो गई और तकरीबन इन्ही मानों में जिसको वो कहते हैं पुराने हमारे जो शायर है या जो लिखने वाले हैं उन लोगों ने भी तकरीबन इन्ही मानों में استعمال किया और वो वो एक लेकिन जाहिर हम जब ये इनका हम हवाला दे रहे हैं तो ये जो हमारे मौजूदा दोर में हम जिस मानी में सब्क लेते हैं तो उसमें मजमुवी तमाम चीज़ें होके आ जाती है यानि जबान लिसान और तर्ज ये सारी चीज़ों का मजमूआ होके सब्क खूटा है लेकिन पुराने सब्राम जह हम देहते हैं मिसाल के तोर पे आप ये देखें कि खुद भाकाणी है भाकाणी या तवाम बड़े शौरान हैं जिनको हम ताली का शेर कहते हैं जिसको वो तर्जे नो कहते हैं जिसे गालिब कहते हैं कि गालिब का है अंदाज बया और तो वो बुनियादी तोर पे अपने अम्तियाजी अंदाजे शेर को या सब तर्जे शेर को या शेवे सुखन की बात कर रहा है ना कि किसी अमूमी सब की बात कर रहा है य या मसलां खाकानी जो है वो कहते हैं कि खस तरीके गरीब इनके मन आवर देम आहल सुखन रासजद गुफटे मन पीशवा यानि मैं जिस अंदाज में गुफटकू कर रहा हूँ वो गरीब है यानि अब तक जिन लोगों ने जिस तरह की शायरी की या जिस अंदाज से वो शे है या है यनि वो नए पन को किसी नए अंदाज को कहने को वो इक तरह से अपना तर्ज ऐहाँ एख चारी की बात करता ही तर्ज गरीब या जो है तरीक जरी यह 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 इसकी बार बार हम खाकानी के हाँ हम देखते हैं या मसलन आप देखें कि जो शेवा है शेवा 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 शेव है और वो मसलन घजल कसीदा मसनवी इसको वो शेवा कहता है ठीक है या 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 मसलन आप देखें कि हमारे हाँ शायर है कलीम कलीम काशानी वो कह रहे हैं कि गर्मताय सुखने इमरूज कुसा दस्कलीम ताज कुन तर्स के दर चेश्मे खरीदार आयत ठीक है यहां तकरीबन यह उसी बात उसी तरीके से वो अपनी बात कह रहा है जैसा हमने खाकानी का जिक्र किया कि हम जो जिस तरह की शायरी हो रही है वो सब उसी तर्स में सब कह रह हैं तुम कोई नया तर्स निकालो नये अंधास से उसी बात को कहो यह यह ए यह यहस फो आ सी माना में हो वह कर रहें हैं उसी तरह से آپ साहिब कह जैँ Cindy चा जिक्र करते हैं बै तर्स कम यां याम заाध्मी僕 साहिए ठीक हैं तो यह यह भी आप देकें या मसला Alrighty को कहते हैं कि मै आने एहल सुखन इम्तियाज मन साइब हमिन बसस्त के बाद तर्द आशना शुले हम यहां पे वो तर्द यह बात कहते हैं कि मैंने मैं मैं इस मकाम पर पहुंच गया हूं कि मेरा अपना एक तर्द है जो दूसरों से बिल्कुल मुख्तलिफ है तो यह यहां पे खालिसतन शख सी तर्द की बात हुरी है ठीक है बुनियादी तर्द पे कि हर आदमी का अपना एक इंत्याजी तर्द सुखन है जो दूसरों से मुम्ताज या मुख्तलिफ है यहां पे इस तरह की बाते हम खुदमा के यहां या मुत्खदमीन के यहां हम देखते हैं और जैसा कि मैंने अन्वाय-शेर के माنी में लेता है और मौबदबात की अतबार से भी लेता है और वो कहता है कि मध और उसके बाद साधी जैसे कहते हैं कि आ वो साधी कहते हैं कि पुराने जो शोरा हैं हमसे पहले वो खिश्टो कूपालो गुर्जो गरान यानि बिसमुनियादी तोर भी एक तरह से तंज भी है और तनकीद भी है और इस बात का इजहार भी है कि हम हमारे शायरी में जंग और शम्शीर और तीर उ तुफंग की बात नहीं हैं हम उससे ब और इर्फान की और इस्तेजारिजाद की उसकी बात हम करते हैं हमारी शायरी जो है वो तीरो तुफंग और जंग और इस उसकी उसकी शायरी नहीं है तो एक तरह से वो जो कुदमा की की जो शायरी है जिसमें कसीदा है जिसमें हमासा है रजमनामे है उसकी उससे कह रहा है क उसे हम हमने गुरेज कर दिया है ठीक है तो यहां पे हम जब देखते हैं तो और लेकिन साधी की एक बास से बावजूद इसके कि इनके अपने तर्जे सुखन का इजहार है यहां पे एक इशारा और मिलता है कि वो जो जो जमाना था जो उनसे पहले का जमाना जिसमें कसीदा और हमासा की फरावानी थी या या उसकी फौकियत थी या उस तर्ज की शायरी को तरजी दी जाती थी जो आमदर से दर्बारों से और बाशाहों से जुड़ी हुई थी और जिसमें इनसान के दाखली एसासात और जजबात की तर्जमानी नहीं हो रही थी उससे हमारे दौर की शायरी चुकिकि जिस जमाने में सादी शेर गारे हैं उ जमाने में और भी शोरगा हैँ जो मौदबाती इतिबार से उनसे मौदवारा रखते हैं बसे मौला नरूमी है तकरीबान उन से इनके मौासिर अमिंत फस्रा होया या दूसरे लोग हैं वो इस तरह के मौजवात पे आ गए है तो यहां पे एक तरह से तकरीबन तर्ज से इनकी मुराल जो हम खाकानी का हमने जैसे जिसे जिक्री किया उनके उनसे अलग होके बजाए इसके कि यह शख्सी और फर्दी तर्ज की बात कर रहे हो एक उमूमियत की तरह भी इशारा हो रहा है तो यह यह तो चीजे हुई एक बात मैं और यहां पर अर्ज करना चाहूंगा दूसरे के जो बिलकुल इव्तिदाई शायरी है चुक्छे हम जानते हैं कि जिस सब को हम आज पहचान रहे हैं तकरीबन और जान रहे हैं अगर्चे इ अभी भी तिशना है और यह तकरीबन इसकी इसका साबका जो है सौ साल का है कि जब हम सब की बहस फार्सी जबान वादब में शुरू हुई है और मेरे खाल से उनीस सो एकतीस के आसपास जब भार ने पूरी एक किताब लिखी सबक्षणासी के नाम पे और पूरी इसकी यह यह इस्तिलाह भी इस्तिमाल किया सबक्षणासी पहली बार तो उससे पहले जो है इस तरह से इस पे बहसे नहीं हुई थी अगरचे लोग एक एक उसका उसकी समझ तो रखते थे जैसा अभी हमने अर्स किया लेकिन जो बिलकुल इबतिदाई शायरी है फार्सी की जो जो ज दोर में खास तरह से जो तक्रीबां अस्तर असी साल का जो दोर है उस जमाने की शायरी और शोरा का कलाम हमें बहुत महदूद रूप में मिलता है और इसलिए उस पे उसके सब्क या उनके स्टाइल के बिलकुल बहुत तफसील से जाने के लिए खासर से जो इबतिदाई श मुष्खिसात है इसके उस पर हम मतलब जो आज का तहकी करने वाले नाक्दीन है उनके लिए एक परिशानी है कि उस जमाने की जो शायरी है वो तीन तरह से हमारे रहां मिलती है एक तो यह है कि जो हमारे हैं कुत्ब तारीख और तथक्रे हैं जहां पर तारीखी उ जमाने के वाकियात हैं तो उसमें से कुछ शायरों का जिक्र और उनका कुछ आशार का जिक्र आ जाता है ठीक है तो जाहिर है वो खास वक्त में या खास हालाद के हवाले से वो शेर कहे ग है दूसरा है कि जब वो शेरी महासिन का कहीं पे जिकर आ रहा होता है तसकिरों में बलागत और बदी का तो उसके हवाले से मिसाल के तौर पे एक आद शेर उनकोदमा का लाके पेश कर देते हैं और इस तरह से या मसलें ये किसी किसी शायर का कैकाद शेर मिला है उसको रख दिया है इसलिए उन शायरों की जो अमूमी खूबियां है या उसकी एक शायर की जो पूरी खूसियत है उसकी शनाहत करने में मुश्किल होती है बाद के शायरों का मसलां सामानी दोर के और खास वस्ते रूदकी वगएरा का कलाम हमें जादा दस्तियाब है तो उस बिना पे जब भी हम खासों से सबके खुरासानी के हवाले से भी जब गुफ्तू करते हैं तो हमारे पेशे नजर इनी शायरों का कलाम जादा होता है तो ये भी एक मसला है जिसकी वज़ज़ से उन शायरों के कलाम की खूबियों उनकी उनके मुश्खसाद उनकी खूसियात तक हमारी रिसाई कु दूसरा पहलू जो है, वो है कि कोई सब्क determines कैसे है, इस के पीछे जो तारीखी अवामिन होते हैं, जो सिकाफती और समाजी अवामिन होते हैं, वो भी हमारे पेश नजर रहना चाहिए हम जिसको खुरासानी कहते हैं या उसके बाद एराकी कहते हैं या उसके बाद हिंदी कहते हैं तो उसके उसके पीछे भी एक तारीख है और उसके अवामिल है कि क्यों हम उसको खुरासानी कहते हैं और क्यों दूसरे को एराकी कहते हैं और क्यों तीसरे को हिंदी कहते हुरासान जो जो तारीखी इत्वार से जो इलाका है वो किसी खास मुल्क का या कोई पॉलिटिकल जिगराफिया नहीं है बलके एक सकाफ़ती जिगराफिया या तहजीबी जिगराफिया है और वो आप देखें तो उसकी जो शुरुआत होती है कि अरबों के आने के 200 साल के ब एक तरह का पॉलिटिकल या सियासी कश्मकश अरबों के दरमयान और जो एहल फारसी हैं एहल एरान हैं उनके दरमयान शुरू होती है और उस जमाने में कई सारी एक तरह से हम आज की इस्तिलाह में अगर हम कहें तो सियासी और सकावती तहरीके भी चल रही है इसमें शौब का एक तरह से डिमांड कर रहे होते हैं या इस बात का एक तरह से सर्शन वहाँ पे हम देखते हैं कि जो गैर अरब है वो भी अरबों से के मुसावी हैं उनसे किसी मामले में या दूसरी अक्वाम जो है वो उनसे किसी मामले में कम नहीं है और ये खुद ये नामी शौबिय यह जो बात की तरफ इशारा है तीसरी जो चीज है वह यह पूरा इलाका जो है जो मौजूदा इरान का शमाल- मश्रिकी इलाका आज भी हुरासान कहलाता है, वह सुबा है पूरा पिर तकरीबन पूरा अफगानिस्तान और सिन्ट्रल एशिया के ताजिकिस्तान और उज्विकिस्तान का इलाखा जो फार्सी रिवाईवलिजम का मरकज रहा. ठीक है? और जब हम रिवाईवलिजम की बात कर रहे हैं तो वो दोनों दोनों मानों में हैं. यानी सियासी यत्वार से भी और तहजीबी और सिकाफती यतिवार से भी तो आप देखें यह कि वहां पर वो बगावत कर रहे होते हैं अबासियों के खिलाफ जो एक तरह से अरब डॉमिनंस हैं और जब वो बगावत है तो उसमें जाहिर है रकावत भी है और ये रकावतें जो हैं नसली और सकाफती भी हैं तो इस बुनियाद पे फिर वो अपनी चीजों के रिवाईवल और अपने वजूद और अपने जो जो आइडिन्टीटी है उसके एसर्शन की बात हो रही होती है हम उससे पहले आप देखें कि अरबों के आने के बाद या अरबी जबान जब इरानियों ने अपनाया है यहां पर एक बात मैं और्स कर दों कि आम तोर से जो मुर्रिखीन है चाहे वो अरब मुर्रिखीन हो या इरानी मुर्रिखीन हो दोनों ने आम तोर से शेकस्ते इरान को सिर्फ एक एक तरह से अस्करी शिकस्त के तवर दिखाते हैं एरानी जो है वो अपने आःप पो मजलूं देखाता है और अरब जो है या जो प्रो अरब हैं वो अपने आःपको फास्तिय के तवर दिखाते है ये दोने नजरियां अगर हम बहुत गोर से देखें तो गलत हैं क्योंकि अरब अगर हम देखें तो जो इरान था उस वक्त एक तरह से उस वक्त का सूपर पावर था उसको वासकरी तोर पे शिकस्त नहीं दे सकते थे ये खुद उनका दाखली इनकलाब था जिसने इसलाम को और अरबी को अपना लिया ये और अपने हुकूमत के खिलाफ या उस वक्त का इस्टबलिश्ट निजाम था जो जावराना था और जो मुख्तलिफ तबकार में बटा हुआ था ये उनका अपना एक तरह से एक तरह से इंकलाब था और उसके खिलाफ वो खड़े हुए थे इस बन्याद पे आप देख था तो ये ये इसलिए हम देखते हैं कि शुरू के 200 साल में जब तक ये ये इखतलाफात इस सतर तक नहीं पहुँचे कि यहां तहरी की शकल अख्तियार कर गई आप देखेंगें कि जो इरानियों का कॉंटिबूशन है या जहान फार्सी का जो कॉंटिबूशन खुद अर नहीं आप उसकी एक मिसाल देखिक लें खत हैं कि अरवों के बास फिर एक था खत कूफी जब इरानियों के पास आता है तो खत रिकाभ भी और खते तालिग भी और खते नस्क भी और खते रहान भी और खते ौस बी और नजाने कितने खत्में वो डाल देते हैं तो जो इरानी का जो जमालियाती हिस है वो उसको उसमें चार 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 लगा देता है उसी तरह से आप आदिस की उलूम में देखें या अरभी जबान की खुद के हवाले से देखें कि अबने मुकफा फॉस्ट जेनरेशन अरभी ना है और उसमें जिस किताब का तरजमें किया वो आज भी तमाम अरभी दुनिया में बढ़ाई जाती है तो ये ये शुरुवाती एक दौर था जो जिसने उसको अपनाया था और वहां पे एक तरह का जोश था लेकिन वो जोश दो सो साल के अंदर अंदर ठंडा हो गया जिसके नतीजे में अश्छ कि के शुरूआत हुई जिसने जिसके नतीजे में ताहरी और सफ़ारी हकोमतों का प्याम हुआ जिसके नतीजे में दो बारा फारसी जबां जो बनुआले एक जबां के उन अलाकों में राइश थी और मुँक्त लिख़जे था आज भी हम देखतें मेरे ख्याल से तीस तीस लेजों का ये गोईश का जिक्र किया है तो आप देखें कि बनवान एक अदब के या अदबी जबान की शुरुआत तीसरी सद्धी हिज्री में होती है और ये इस एहिया परस्ती का नतीज़ है इस तमहीद के बाद आपको ये अंदाजा होगा कि फिर सबके खुरा ये जो इस एहिया परस्ताना या रिवाइवलिस मुवमेंट के नतीज़े में जिस अदब जिस जबान का फुरुग होगा तो उसकी क्या करेक्टिरिस्टिक मुंकिना करेक्टिरिस्टिक हो सकती है तो इसमें आप हम देख रहे हैं कि इसमें एक सियासी रखाबत है सकाफती और नसली और लिसानी रिकाबत है जिसकी बुनियाद पे फार्सी का रिवाईवलिजम हो रहा है एक जुम्ला बहुत कोट किया जाता है और कहा जाता है कि याकूब बिन लेस के सामने जब मुहम्मद वसीफ ने, मेरे खैल से मुहम्मद वसीफ नहीं, मुहम्मद बिन वसीफ पहले शायर के तोर पे मतारिफ है उसने जब अरबी में कोई कलाम पढ़ा तो उसने कहा कि मैं जिस जबान को समझ नहीं सकता उस जबान में क्यों खसीदा कह रहे हो तो फिर जो है उसने फार्सी में कहा ये सिर्फ एक जुमला नहीं है ये अपने तैजीब के या अपनी जबा के को रिवाइब करने की कोशिश है या उसके तरफ एक इशारिया है और उसके बाद हम देखते हैं कि बड़ी तादाद में खुरासान के अलाके में जो जो तहरी इंतमाम तहरीकात का मरकज था वहां पर फिर इस जबान में शायरी शुरू होती है यहां पर एक चीज़ और हमारे पेशे नजर रहे कि चुके अदबी जबान के तोर पे इसको रिवाइब किया जा रहा था तो इसमें और जाहिर दो सो साल तक ये शायद बतौरे अदबी जबान इसका इस्तेमाल नहीं हुआ था तो इसमें एक इसके फरोग को भी हम उसी हिसाब से देखते हैं कि एक इबतिदाई दोर हैं और फिर दीरे दीरे वो फरोग पाता जाता है तो हम ये देखते हैं कि जिस तरह से एक तिफले शीरखार अगर उसको दर्द हो तो सिर्फ रोता है और ये उसकी जबान बहुती आफाकी है लेकिन जब वो पांस साल का होता है तो वो इस बात का इजहा रहा है जब और बड़ा हो जाता है तो फिर वो उसकी तोजी कर पाता है उसी तरह से जबानों क्या जो फुरोग होता है तो वो भी अब्तिदाई दौर में उनके पास अलफाज इस्तिलाहात की कमी होती है और बाद में हम दीरे दीरे देखते हैं कि वो फुरोग पाते पाते उसमें इजहार की उस्त होती चली जाती है वही हाल हम इस फार्सी के रिवाईवल के बाद भी हम देखते हैं कि जो अब्तिदाई फार्सी है उसमें अलफास की कमी है यानि मुखतसर अलफास के साथ या मुखतसर बयानिया है साधा बयानिया है और हम धीरे धीरे देखते हैं कि सामाundi दोर तक आते आते महासीन शेरी और सनती लिहास से और क्राफ्ट के लिहास से शाहरी जो है वो बालातर और फुरोपाती वी चली जाती यह, ठीक है तो ये ये चीज़े हैं और इसके बाद मैं आपको मिसाल के तोर पे बताना चाहूंगा आपकी खिदमत में अर्स करना चाहूंगा कि क्या क्या खूबिया है जो सब के खुरासानी की हैं पहली बात तो यही है कि जैसा कि मैंने अभी अर्स किया कि चुके ये रिवाईवलिजम के नतीजे में ये जबान आई थी और ये सब की शुरुआत हुई थी या फार्सी शायरी की शुरुआत हुई थी तो जाहिर है इसमें जिद्दे अरब एक एक उनसर था और वो जिद्दे अरब सिर्फ निजादी या सियासी तोर पे नहीं था बलके लिसानी तोर पे भी था इसलिए हम इब्तिदाए इस दोर के जो शुरुआ हैं उनके हाँ एक तरह से आमदन इहतराज मिलता है एक गुर इसमाल से ठीक है अरबी तल्मिहात से और वो जान बूझ के कोशिश ये करते हैं कि जो असील पहलवी या फारसी अलफाज हैं उनका इस्तिमाल करें जाहिर हैं और चुके इसके इस्तिलाहात की वो है तो उसको फिर बाद में उसको डेवलप करते चले जाते हैं और दूसरी जो चीज़ है वो ये कि जो इरानी उनके वो हैं आपके जो जो कैरेक्टर्स हैं पुराने बादशाहों के उनको लाते हैं बतौर तल्मिह और अगर हम देखें कि जबान के लिहास से तो मिसाल के तोर पे उसमें जिसको हम कहते हैं आज कल कह सकते हैं कि कोहनगी है कोहनगी से الفاظ का वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं और मसलां कुछ कुछ चीजे जो महाकिकीन ने जिन चीजों की शनाफ्त की है जिसमें कई लोग है खुद बहार है आपके और अस्ताद जाफर महजूब है और भी दूसरे लोगों ने बास चीजों की निशान दही की है जिसकी बुनियाद पे वो कहते हैं कि ये खास ऐसी चीजे है जो जो सबके हिंदी की शायरी में या उसकी नसर में भी हमें देखने को मिलती है विसाल के तोर पे कुछा का इस्तेमाल वो मौसूल के तोर पे करते हैं मौसूल यानि दो जुम्लों को जोडने के लफस के तोर पे मसलां कहते हैं कि कुहन कुनत बेजमानी हमुन कुजा नौबूद वनौ कुनत बेजमानी हमुन के खलकन बूद बसाश कस्त बयाबन के बाग खुर्रम बूद वाग खुर्रम बूद अन कुजा बयाबन बूद तो यहां कुजा दरहकीकत अगर आप देखें गोर से तो के के मानी में आ रहा है और वो एक बतुर मौसूरी इस्तेमाल हो रहा है और उसी तरह से पहलेवी के बाद अलफाज हैं मसला एदून है या इदर है ये जाहिर है आजकल मतरूक है उसका इस्तेमाल बहुत वहां पे होता है हसाल के तोर पे खुद रूदकी का शेयर है कि कहता है कि खुद बेखुर्द नूश और अलियाश हमिदून गोयद हर येक्चू में बिगीरद शादान या मसला आ आ आ आ आ आ दूसरे शायरों के यहां भी इसकी चीज़े मिलती है चुकि हमारे हैं जातर जो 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 कलाम ही है अबुशकूर बल्खू बल्खी किया है कि दुश्मन गरीदून के याबी शकर गुमान बर के जारस हर्गिस मखर तो ये ये चीज़े हम आ देखते हैं उसी तरह से एक चीज़ और उनके हां मिलता है आ वो है पुराने पहलवी अलफाज जैसे अबा बाबी और आ अब ठीक है मसला अबा बरको बा जुस्तने साइके साइके बरक को ही कहते हैं राद को कहते हैं अबा गुलगुले राद दरको सार तो ये जो अलफाज हैं जो अब जाहिर मतरूख हो चुके हैं वो वो अनके हां इस्तेमाल होता है उसी तरह से अलिफ इतलाख यानी किसी भी लफ के आखिर में एक इजाफी अलिफ कर देना ये भी उनके हम देखते हैं मसला तुबारा रूदकी का एक शेर है चुनन के अश्टरे बीबद सुए कुनाम शुदे जे मक्रे रूबहो जागो जे गर्ग बेखवरा अब यहां बेखवरा में जो अलिफ का इजाफा है वो बुनि के अशार में बहुत मिलता है मसला असर मी न खानम के बेमान बेजहान मीर खाहम के बौद मान दे बेजाए असरा और इस तरह से बहुत सारी मिसाले हमारे हम जो जो सबके खुरासानी के शौरा है मसला बया मोज हर्चन बेतवानिया मगर खेशतन शाद गिरानिया अब अर्दू में भी हम इस तरह की मिसालें देखते हैं कि जो इफ्तिदाई है मसला अबुलहसन की जो शायरी है सहर बयान तो उसमें आप देखेंगे कि वो कहते हैं कि इधर से उधर आतीया जातीया सबी अपने जो बन पहेँं पहीट चुड़ातीया जो जमया अने का जो तरेखा है यह इपतिदाई शक्रेए है उसी प्सक्रे की बाते हम आप फार्शी में भी हमारे हम नजर आती है और उसी तरह से यह रहर फेनित आफ को आ जो है शुरूख रूभ करना रुसिया उससे जो है किसी शेर का या मिस्रे का शुरू करना जिसे अर्फेतफ यानि जोडने के जो गुरूफ होते है वाओ मसलन या हमुन वो वो भी सबके खुरासानी के शौरा के हाँ बहुत दिखाई देता है यहां पर आप देखते हैं कि वदर्वीश नफरिन बरू बेगुना अगर्चे इस तरह की चीज़े हमें बात की शायरी में भी नजर आती है लेकिन वहां पर आप देखे हैं कि एक तरह से ऐसा लगता है कि जैसे वो मिस्रों को जोड़ने के लिए वाओ का इस्तिमाल कर रहे हैं अब देख रहे हैं हर दूसरे मिस्रे में वाओ से इसकी शुरुआत हो रही है तो यह जो है हर्फ अतफ वो हर मिस्रे के शुरू में जोड़ने के बतार जो भी इस्तिमाल कर रहे हैं तो यह भी एक तरह से उस जमाने की जो है सबके खरासानी में इसका इसका एक तरह से जादा इस्तिमाल हमें देखने को मिलता है उसी तरह से खारिज़ वजन या जो है ऐसी जो नामानूस आज़ान है वो भी हमारे हम देखते हैं इसमें सबके खुरासानी में अगर्चे ये चीज़ हमें सबके हिंदी में भी दिखाई देती है खुद बेदी किया दिखाई देती है कि जो हिंदुस्तानी च्छन सिस्टम है उससे वो मतासिर है अब ये देखने की चीज़ है कि सबके खुरासानी में जो ये गरीब या नामानूस जो आज़ान है वो उसका कोई तालुक इस कित्ते से तो नहीं है ये मेरे ख्याल से एक तहतीक तलब नक्ता है जो देखने की जि उसी तरह से और भी बहुत सारी खुबियां हैं मसलन आप देखेंगे की बहुत सारे अलफाज हैं जैसे जहत के लिए अब हम जो आजकल फारसी में इस्तेमाल करते हैं कि जैसे खावरान खावर मगर्ब को बाखतर या जो है मश्रिक को खूरवरान या खूरवरान तो ये इ वहां पर हमें देखने को मिलता है। उसी तरह से आप देखें कि जैसे तक्रार जुम्ले और कलमे बहुत है। और ये इस बात की इलामत है कि खुद वो चुके इपतिदाईी जबान है और जब जब जबान ये अपने इपतिदाई मरले में होती है तो हमाँ अलफाज की कमी है जैसे आज का शायर अगर कोई शेर कहता है या कोई घजल कहता है तो वो इस बात की कोशिश करता है कि उस घजल में उस लफस का दुबारा तक्रार नहों हो। लेकिन आप जब अबतिदाई शायरों के हाँ देखेंगे तो एक लफस का बार बार तक्रार मिलता है। या ये क कोशिश वो ये करते हैं अगर कोई बड़ा शायर है तो वो कोशिश करता है कि उस लब्स को दूसरे माणा में इस्तिमाल करें यह चीज़ हमें बड़े शायरों के यह मिलते हैं कि एक जिसम्साल के तरफे बेदिल हैं, बेदिल के यह हजारों बार आईने आईना लफस का इस् बिल्कुल इतिदाई चीज़ है, तुरा अगर मुलके चीनियन बेदी रू नमाज करदी और दीनार रा पराकंदी, तुरा अगर मुलके हिंदोन बेदी रू सुझूद करदी और बुद्खानेश बरकंदी, अब यहां पर आप देखें की अलफाज एक ही लफ़ बेदी जो ह या करदी, या मसलना मुलक, तो इस तरह से वो एक ही लफ़ का इस्तेमाल बार बार एक ही शेर के दूसरे मुक्तलिफ अभियात में हम देख रहे हैं, जो जो बलके खुरासानी दोर के भी बिलकुल इबतिदाई यह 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 अंदाज है, जो बाद के आशार में यह ब आसानी के जो बात का जमाना है, उसमें हमें जो घजनवी पीरियड है, जब शायरी बहुत अरूज कर जाती है, तो हमें नहीं दिखाई देती इस तरह की चीज़, आ उसी तरह से आप देखेंगे कि खुद जो मसादिर हैं, मसादिर में भी हम देखते हैं कि बाद में मसाद का इखतरा होता है और बहुत सारे मसादिर जो है जाली भी गड़े जाते हैं लेकिन इव्तिदाई में बहुत सारे अलफाज के साथ वो करदन जोड़के वो मसदर का इस्तिमाल करते हैं मसला खुद ही जैसे लफ्स हरब करदन करते हैं जन्गीदन जो बाद में हो गया है इस तरह की चीज़ें हमें सब के खुरासानी में नजर आती है उसी तरह से बाद तराकीव हैं जो मतरूक हैं जैसे मसला वाम तुखतं फाम तुखतं ये ये चीज़ें जो हैं हमें बहुत पुरानी जो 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 शायरी है ताहरी दोर की और और सफारी दोर की उसकी उनके हैं यह चीज हमें मिलती है उसके अलावा ये है के नजरियाती और फिक्री एतिबार से भी आप देखें तो आप ये देखें ये के इनकी शायरी में जो सबके खुरासानी की शायरी है वहां पे कोई गहरे अफकार या कोई फलस्फियाना वहस हमें देखने को नहीं मिलती बलके साथ हैं अंदाज में साथी चीजें वो बैयान कर जाते यहां तक के चुके हमने जैसा के अर्जश किया कि चुके अरबों से भी वो एक तरह से गुरेज करते हैं अरब शायरी और अरबी माखिस से तो वो उनके हाँ जो आम जजबात है आम एहसासात है वो उसको बयान कर देते हैं तो यह चीज़े हैं एक चीज़ और हमें जैसे देखने को मिलती है कि जैसे जमीर जो है शीन जैसे शीन जो है उसके लिए थाट परसन के लिए हम इस्तिमाल करते हैं और ते सेकेंड और मीम फ लेकिन वो जैसे आम तोर से मफ़ूली सूरत में होता है लेकिन वो फाइली सूरत में भी लेके आते हैं जिसे मसलां फिर्दोसी कहते हैं गिरफटश फशोयाल अस्बे सिया जिखुन लालशुद खाक खाक आउर्द गाह ठीक है तो आप यहां देखें कि इसको फाइली शक्ल में उनोंने इस्तेमाल किया है या मसलनल ओ है ओ का इस्तेमाल हवाम तोर से जांदार के लिए करते हैं लेकिन सबके खरासानी के शोरा कियां फैल और फाइल दोनों के लिए या जैसे गेर्जी रूँ के लिए भी जो है इस्तेमाल उ का करते अगर बाशन बार गरदन महोः फुरशीर सजाए पाए गाए उ आप देखें कि यहां पे घेंगे बार झाये के लिए भी जो है इसका इस्तेमाल वो कर रहे ह। आप यह सारी चीज़ें जो आप देखें कि सब के वरासानी के यहां पे हमें मिलता है दूसरी जो चीज़ है जैसा के अर्ज किया वो ये कि कोई गहरी, फिक्री, या फलस्फियाना चीज़ नहीं मिलती है तो आम तोर से शादो, निशाद और एक तरह से तफरीख की बातें उनकी शायरी में मिलती है और इसकी वज़े ये भी है कि चुके उस वक्त का जो शेरी तबका या शायर अदबी तबका जो है वो दर्बारों से चुड़ा हुआ है और उसकी जो तरजीहात हैं वो खालिस वही है जो जो दर्बार को पसंद हैं तो इसलिए ऐसी बाते हैं और बाद में हम देखते हैं कि इस से जो है एक तरह से जब यह फरोग पाता है और ऐसे लोग भी उसमें शामिल हो जाते हैं जो जिनका नजरियाती इतिवार से उसर्थ है तो वो फिर बाकी चीज़ें लेके आते हैं लेकिन इव्तिदाई जो शाहि देखें कि घजनवी एहद में फिर उसमें फरोग आता है लेकिन ये सारी चीज़ें और ये सारी खुस्सियाद हमें घजनवी दोर की शाहिरी में भी चाहे वो खुद फिर्दोसी हो या दूसरे शोरा हो उनके यहां भी देखने को मिलती है तो ये मुक्तसर सी गुटगू थी और इसके बाद अगर कोई स्वाल हो तो हाजिर है कि शुक्रिया प्रफेसर अखलाक अहमत अहन साब आपका एक से मुफसल गुफ्टगू के लिए आप जैसे प्रफेसर साब ने फरमाया कि अगर आप कोई इस से लेक्टर से प्लेटेट कोई क्वेस्चिन हो या कोई अलग से कोई जाफा करना चाहें तो आपका खैर मक्दम है जी सर स्वालेकूं मैं एवद्मिया सर लखनौ से फरमाईए सर एक मालूमाती तला के लिए है जो आपने ये बताए अलिफ जो है इसको अलिफ निदाईः भी कह सकते हैं नइदाईः बिलकुल अलग होती है वहाँ पर जैसे निदाईः तो वो होती है जैसा मम कहते हैं नहीं किसी को पकारने के लिए खड़ आए एसे ख़ड़ा आए जी कोई और असलाव अलीबिम सर्व मैं एक चीफ छोटा सा सवाल है मेरा सर्व सर आपने अभी जो सप्यो खुरासानी के बारे में बताया और उसमें इनिशेल लेवल में जो इरानियों का जो जिद्धे अरफ के बारे में आपने बताया जो पुलिटिकली, कल्चरली और लेखाने चौर पे और इरानी जो है वो कासी असील फार्टी का इस्तमाल करते कर रहे थे उस जमाने में और कासी अरबिक वर्ट से जो वो एक गुरेज करना दिखता है उस जमाने में इरानी करेक्टरों को यूज करने की कोफिश कर रहे हैं तलमी के तौर पे यह सब बाते आपने बताई सर नहीं यह जानना चाहता हूँ मेरा सवाल यह है कि क्या इसको नैशनलिजम के तौर पे देखना सही होगा या फिर यह लोग जो इरानी है यानि जो उस इरिया के उस टाइम के इनके अंदर यह कॉन्फिटेंस पोलिटिकली स्ट्रॉंग और जोग्रिफिकली स्ट्रॉंग होने की बज़े से है या यह नैशनलिजम के पार्ट कर देखा जाएगा इसको मैं समझता हूं जब यह पॉलिटिकली काफी स्ट्रॉंग उस दमाने में है और जोग्रिफिकली स्ट्रॉंग है क्या यह सोचना सभी है या नहीं सभी है यह मैं तो वही दूसरे हिस्से में मैंने यही बात करी कि यह एहिया परस्ताना जो उस वक्त मुव्मेंट्स थे जिसके नतीजे में ताहिरी हुकूमत का क्याम हुआ उसी के नतीजे में सफारी हुकूमत का क्याम हुआ और उसी का एक्स्टिंशन जो है वो समानी दौर है ठीक है, तो ये तो खालिसतन एक नाशनलिस्ट एहिया परस्त, रिवाइवलिस्ट मूवमेंट था, और उसके नतीजे में फार्सी जबान और अदब और शायरी का भी फरोग हुआ, ये तो है, ये तो मेरी गुफ्तुगों का हिस्साई था, बिल्कुर सही है, यही बात है। सलाम असाद, हाला शुमा कोबें? खदार शुक्तुगों की जबाद शुमा गुफ्ती की दर शे, दर रान जमान, दर ये क्युम्ले, अलफजाय मुफ्तलिस्ट इस्तिफदे मीशरत बामाना ये जड़रगाने. मैं खास्ताम बे तुरसान की आया नस्त हम इन्वार बूद, या अलफजा बामानी जड़वाने इस्तिफदे मीशरत, या फ़क्त इन्वार रविश दर नजम इस्तिफदे मीशरत? बली, तर दलील इन कि चुन दर शेकल इब्तिदाई बूद, जबान हम, चे जबान शेरी वचे जबान मनसूद, रुस्ते, मामी बीनिंग के उन्जा ये नवे कंबूद, अलफज और तराकी वस्त, वे हमें दलील उन्हा ये लफज रा या ये कल्मे रा तक्रारन इस्तिफ रुस्ते, अगर इम्रोज मामी बीनिंग के दर घजल येक शायर येक लफज रा तक्रार मी कुनाद, उन येकी अज माइब शेर महसूब मीशावाद, इल्ला इनके उन वे दर मानी दीगर हमुन लफज रा इस्तिफादे कुनाद, दर अब्तिदा मामी बीनिंग के येक लुदाने तक्रार मी शावद दर शेर, दुरस्ते मसला दर शेर अवल, अट दर शेर दोवं, दर शेर दर बाहत सिवं इन तोर मी शावद, वे इन बे दलील हैं के चुन दर खालते अब्तिदाई हैं वे इन ये एक नवफज फरावानी हैं, अलफज औ कलमात तर अकी नदा करेंड बे इन दलील इस्तफादे मी शावद, वे इन चीजा मा दर नसर हम मी बीनी चरा, दर नसर हम, चुन अवन नसर अगर, शमा तवजग कुने दर कुल जहान, अवलीन चीज दर अदबियात शुरू, दर अब्तिदा शेर शेर शुरू मी शावद, चे दर जबान युन जबाने फारसी हम, अवलीन नमुनहाई अदबी दर शेकल शेर हस्त, वा बादन वक्ती के जबान बीशतर फरूग या या इर्तिका या पिश्रफ्त मी कुनाद, दर अन सुरत मा मी बीनीं कि नसर हम शुरू मी शावद, दर अर्दू हम चुना अदमन दीदे बाशीद, के शेर हस्त, बादन तरफे, चुन शेर हम बे इन दली शावद हितमालन के शेर, दर शेर मा मी तवानिम, बाद अलफाज कम मानाई ये बीशतर रा इबलाग कुनें, दरुस्ते, बार ये नविशतन नसर मा ज़्याद कलिमात और इस्तिलाहात रा नियासदारीं, खुब फिक म को नम के ताउजी शुदे, वाले तेली मावनों मुस्दार, वाले इस्तिलाहाई शेर, मौफाक वाश, मनमी काम के अज इन खानू में रिफर्च्च के चीजी पुशी पुशीदन, आप बादू दर दोरे औरंजी, ये तंज निगारे बज़ुर्ग हजूर दास्ते, इस म मी काई के दर नसर इन तक्रारे अलफाज बाशे, शुमा आसारे निमत खान आली रो मुताले पे फरमाएदे, शुमा इन चीजी उनजा खेली जादे, यानि निमत खान आली अगर अज्यक कलमे रो तक्रार में कुने, वा उन माने दीगे मी दे, खुब, अलान यादम मी आय अज जबाने हिंदी जादम मी आयत, शुमा हिंदी रो बलद हस्ती, गुश बेदी, कनक कनक ते सोग नी मादकता अधिकाये, जो खाए वो बोराये, जो पाए वो बोराये, यानि बे बिर इन चाआ कनक तक्यार शुदे, कनक बेज बाने हिंदी, गंदुम रो मींगवीं, व कि खुमारश आप बर तारिश मीशे पर कसी के तलाई जाद आप अगर पूलों सर्वत जाद आस्टे बाशे उन हम दिवाने मीशे इन बेबी नित कनक कनक्ते सोग नी यानि हजार गुने अगर कसी दो चीजी दो मीजा भी जा बेखुरे बर ये खुमार तारी मीशे बेबी इ कि यानि दर हर जबान तक्रार कलमा था ये बार मानत दीगे में दे वारे दूम मानत दीगे में दे खुब आप बीशा जाए नमें खाम के बन चीजी जाद बेगों आलान अज हमकार महतर में आप परफेसर अरीम अशरों खान खायश में को नब कि लुटवन जल्वा फुर बेश बेशवन क्षिद कर दे कि लिगार ये करीए उसैंकितलं में जबाहई हो है कि भीजी खढ़ अशरों करें को कि आप मन्हाला मुटजा मैं आप सामच कर्दाए में जाकं घर्ड़ हो है वाई पांदेम बराए मुप बनावेक फर्द मुपतदी बूद वर बराए मुपतदीयान बूद, ना बराए मुपतदान. ना इन तोर नीस शुमा इतलापी के शुमा दरीन सुखनरानी बराएबाद दादीद वबराएद दादीद ये तमी ये नौय दीगे बूद, अलबते किताब हा के मसलन दर मुटीदे सबके खुरासानी अगई ये शेहरियार के नविशतन या किताबी के मसलन शबक शनासी हस, में खुनीद उन्जा ये मिगदारी इन सबके शनासी रो खीली पीची देतर गुफते हैं, शुमा खीली राहती गुफती हैं, यानि इन बराएद दानिश्जुयान जियाद मुफीद हैं, कि उन्हा बे राहती बे फैमन के आखिर इन चे वीजगी दारें, सबके खुरासा जानि बिलाखरें, मसलां अज पुदुम ता खुदुम जमन बुदे आज, चे किताब हाद, चे शुआरा बुदें, बुदन के दर सबके खुरासानी शेर सरूदान, वली मन फिग्र मी कुना हम के इन बेहतरी ने सुखंदानी ये शुमा मुरीद सबके खुरासानी बुद प्रियास, वन्ना तना बच्चे हाई मा दानी जुआने माल, बग्ता मा हम खुदमुन इस्तिफादे कर दीम, तबरीक भी हुए हम ते खुदे के आगाई ये प्रोफ्र अखला काहन, वह रहाद हैं, बुदूदू जमन बुदुम जमन के सरकार खुनुम दुदूर जावर शायद रसके निचुन कारदाश्त निस तर्ट निस तर्ट इसक्किर में कुन हम चुनिन कसानी के अज़ दानिश गाय ये दीगे मसला प्रुफसर इश्तियाक इश्तियाक एहमद और मनमी भीरम के इश्तिर इन जलते हुजुर दारन वा हम चुनी इन खीली हमकाराने मा मिसलां दुक्तर महताब जहान, दुक्तर अली एकबर शाह, खुद जियाओर रह्मान आगाई ये इन चीज है, खुद जियाओर रह्मान वा इन दानिश गाहे जामिय मिली है, खानुम जोहरे खातून वा जफर इमाम वा रजिया सुचाना वा मसलां यकी यकी रहागर मुख्तार अहमाद यकी यकी रहागर इसमे बरहम इन जियाद हसतना, यानि कुलन मन फिक्र मी कुनां बीश्टर अस चहल नफर दर इन सुखनरानी शिरकत नमूदे आन, इन खुद इन शिरकत चहल दानिश जूद वा असातीद, मसलां खुद न राजिंदर कुमार के इशन बरनामे हाई ये पैदर पे मतालिख बे सेमिनार व वेबिनार वा गुफ्तुगु ये वीजेई ये सुखनडानी वीजेई ये वीजेई रो बर गुदार मी कुनां के मा हम बा बखश फारसी वा बा मसलां इल्म औ अदब औ तिशन नमी मुदीम यानी चीज या चीज हारो याद मी गिरीम तशक्क्र मी कुना मा गाई ये प्रोफ़सर राजिंदर कुमार वा हम चुनिन कसानी के मन असामिय उन्हारो फरामुश करदे बाब बुदम या इसम न बुर्दम इन जा अज उन्हा पोजिश मी खाहम वा इन्शालला दर आयन द हत्मन एक सुखंदानी वीजेई अज यकी अज आसाती दे दानिशगा या अज हेंद या आज इरान या जाई दीगे हत्मन मा दारीम दर आयन दे वा इन्शालला मुनतजिरे अन सुखंदानी हस्तम वा खीली तशक्क्र मी कुनम जनाब अस्ताद अखलाक आहन के शुमा जह सुखंदानी अम्रूस रो बराए ये मा इराद फर्मूदीद मनोने पशक्र को शुक्रिया पश्क्राइब समय शुमा इनुदे बराए बंदे इस तफ़ार बूद के शमा यानि दावत कर दी दो बंदे तौफिक याफ्तम कि दर हुजूर शुमा बाशम वा हमेशे बंदे हम इस्तिफादे में कुना हम अजिन जलस हाई ये इल्मी है के अगई दोक्तर राजिंदर पर्शा कुमार बरगुजार मी कुनां जहमत मी कशन तशक्राइब हमें दोस्तानों मुझरूबार आपका यक्वाद्टिर शुक्रियोर खान साभ आपका बीशुक्रिया आप लेक जिए अधान गौनी कि और हुकारत। बफर्माइड, बफर्माइड जित्वाद, जित्वाद, बफर्माइड, अगरी, यित्वा करेंद, तो खालします。 आया बे चे तरतीब हैंद। दर शेर फार्सी सब्क खुरासानी दर एरान शारन तलाश मीकर्दन कि वाज़ाय अरबी ज्याद इस्तफ़दे नकनन दर आगाज सब्क हिंदी बसबब इनके मीखासन अन्जजार व तनफर खुदुशन अन्ज़ हमले करें वाला आवारतार के वाले अशार ऑासनी कि जिस्तफ़दे करें अन्ज़ ए. चुछमने व्युदुालाश व्युदुदुन आर्समाने दिस्तफ़दे उन्ज़ुदुन आया उन्हा हम तमायूल दाश्तन के इस्तफ़ादे नकनन अज़ाजगान अरभी। दलील उन्हा हम क्या हुआ बखशी बखशी। इतमालन चुन दर अर्दू बूद एतमालन नतुनिस्तम बहतर इबलाग कनम इन खुद मन नमुनहाई के अजबन उर्दू या अशार उर्दू के आवरदम उन बे दलील इन नबूद के खेली शबीह बे शायरान और नवी संदगान सबके और असानी चीजी दर मादर हिंद दाश्तीम इन तोर मैं चीज नदाश्तीम फक्त नमुनहाई के मन इन जबूदम इन बूद के एक जबन या रविश अदबी दर शिकल अब्तिदाई खुद चे नो वीजगीहा दारत यानि एलावे बर इनके इनक तनफर बा फरहंग और जबान और लिसान अरभी व सियसत अरभी दाश्तवान खुद चुन दर हालत अब्तिदाई बूद हैं खेली अज़ वीजगीहाई लिसानी वौ जबानी और अदबी अब्तिदाई दाश्तवान झाली आपको सब्सक्राने है। आप सबी का बहुत-बहुत शुक्रिया नहीं नहीं का जाट साब एक हमारे भी मिटिंग है फॉरन इसी मिटिंग के बार तो हम इसी में रहेंगे अगर आप प्लीज जरूर आप से खुदा आफिस और आगली मुलाकात तक खुदा आफिस ता मुलाकात दीगर इंशाएला इं झीजड़ आपिस अरत का हम इसेन बार्थर एक हम प्लीजा।